नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। बिहार का कोई भी युवा क्यों ना हो, उससे अपने जीवन में एक न एक बार सरकारी नौकरी का ख्वाब जरूर देखा होगा। और देखे भी क्यों ना, बिहार का हर बिहारी इसी परिवेश से उठा है कि उसे अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद सरकारी नौकरी में जरूर लगना है। ऐसे में हर साल अलग अलग विभाग क्षेत्र के लिए नौकरी की तलाश में लाखों युवा परीक्षा में बैठते हैं। हालांकि उनमें से कुछ को तो जरूर सफलता मिलती है, लेकिन कुछ लोग केवल निराशा के साथ संतुष्ट होते हैं। ऐसे में अगर आपको पता चले कि आपके पास बगैर परीक्षा के सरकारी नौकरी करने का मौका है तो आप भी थोड़ी देर के लिए आश्चर्यचकित जरूर होंगे। लेकिन ऐसा सच में होने वाला है, क्योंकि बिहार सरकार के State health society में इन दिनों बम्पर वैकेंसी निकाली गई है। अब आपको बिना किसी लिखित परीक्षा में बैठे बिहार सरकार के स्वास्थ्य विभाग में नौकरी मिल सकती है, वो भी अच्छी सैलरी के साथ। अब आपके मन में भी यह सवाल होगा कि आखिर यह वैकेंसी है किस चीज की, तो हम आपको बता दें कि State health society Bihar की तरफ से Microbiologist और Lab Technician के पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई है। ऐसे में इन पदों के लिए इच्छुक उम्मीदवार State health society Bihar के आधिकारिक website statehealthsocietybihar.org पर जाकर आवेदन देकर interview में शामिल हो सकते हैं। इसको लेकर भर्ती के लिए अधिसूचना जारी कर दी गई है। अधिसूचना के अनुसार इन पदों के लिए केवल ऑनलाइन आवेदन ही किए जा सकते हैं। आवेदन करने के लिए उम्मीदवार 22 और 23 December 2021 को निर्धारित walk-in-interview में शामिल हो सकते हैं। अगर उम्मीदवार interview में सफल हो जाते हैं तो फाइनल चयन भी कर लिया जाएगा। सबसे अच्छी बात यह है कि इन पदों के लिए आपको सैलरी बेहद ही मोटी ताजी मिलने वाली है। अगर हम Microbiologist के पद की बात करें तो इसमें उम्मीदवार को इकतालीस हजार रुपए, Microbiologist C N D S T के लिए भी इकतालीस हजार रुपए और सीनियर Lab Technician N T E P पद के लिए चयनित होने पर उन्नीस हजार रुपए सैलरी मिलेगी। हालांकि ध्यान रहे कि इन पदों पर आवेदन करने के लिए उम्मीदवारों को Microbiologist E Q A या टी आर एल के एम डी माइक्रोबायोलॉजी या मेडिकल माइक्रोबायोलॉजी या फिर अप्लाइड माइक्रोबायोलॉजी, सामान्य सूक्ष्म जीव विज्ञान में पीएचडी या मेडिकल माइक्रोबायोलॉजी में एमएससी, अप्लाइड माइक्रोबायोलॉजी में एमएससी, जनरल माइक्रोबायोलॉजी में एमएससी होना अनिवार्य है। अगर आप उपर्युक्त दिए गए योग्यता को पूरा करते हैं तो आप इन पदों के लिए योग्य माने जाएंगे। और सबसे खास बात यह है कि आपको इस परीक्षा के लिए लिखित परीक्षा में नहीं बैठना पड़ेगा, क्योंकि कई ऐसी नौकरी के अवसर होते हैं जिसमें लोगों को परीक्षा आदि का सामना करना पड़ता है, जिसके कारण कई उम्मीदवार की छंटनी पहले ही हो जाती है। लेकिन इन पदों के लिए ऐसी कोई झंझट होगी ही नहीं। इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।